नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले mukhyamantri kanya utthan yojana की राशि को लेकर के। जैसा कि आप सभी को पता है, आज है 31 जनवरी और पोर्टल को क्लोज हुए हुए जो एक महीना आज पूरा कंप्लीट हो चुका है। 31 दिसंबर को पोर्टल क्लोज कर दिया गया था, जिसमें कि रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आखिरी जो है 31 दिसंबर 2023 तक करवाया गया था। अभी आज 31 जनवरी 2024 है। आपको मैंने कि जैसा कि पूर्व में रिपोर्ट दिया था कि अभी हमारे जो सीएम नीतीश कुमार हैं उनका पॉलिटिकल एजेंडा कुछ चल रहा था, जिसमें कि आपको देखने को मिला हमारे जो मुख्यमंत्री हैं वो नौवीं बार जो शपथ ग्रहण किए और पार्टी जो है फिर से अपनी जो चेंज किए। तो इसको लेकर के जितने भी अभी योजनाएँ थे उसके ऊपर होल्ड लगा हुआ था और जो मंत्रिमंडल है वो फिर से नए से गठित हुआ। इसमें बहुत सारे जो है बदलाव देखने को मिले आप सभी को। तो फिलहाल इस योजना को लेकर के अभी तक के कोई रिपोर्ट नहीं है। और जैसा कि मैंने पूर्व में पहले भी कहा था कि जब तक कि जो है सेंट्रल बजट नहीं आता है और स्टेट बजट नहीं आता है तब तक कि कुछ भी क्लियर नहीं होगा। कन्या उत्थान को लेकर के हम लोग जो है पाँच फरवरी को और छः फरवरी को बिल्कुल नज़र डाले रहेंगे, क्योंकि इसको लेकर के आगे बड़े फैसले लिए जा सकते हैं अपने सीएम की तरफ से, जो कि आप लोगों को छात्राओं को स्नातक उत्तीर्ण करने पर पचास हज़ार की राशि दी जाती थी और जो छात्रा जो है बारहवीं उत्तीर्ण करती थी उनको पच्चीस हज़ार की राशि दी जाती है। तो ये जो है योजना फिलहाल चल रहा है। आगे के लिए बहुत लोगों के मन में ये सवाल आ रहा है कि आगे क्या इस योजना का लाभ मिलेगा कि नहीं मिलेगा, जिन छात्राओं का अभी तक के रिजल्ट आ चुका है उनको मिलेगा कि नहीं मिलेगा। 2020 से 23 सेशन की कई छात्राएं जो है लगातार सवाल यही कर रही हैं, हम लोग का आवेदन कब से शुरू होगा। तो देखिए, आपको मैं कुछ बातें जो है बता देना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक पहले कर लीजिएगा, साथ ही जो चैनल को अगर अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे कि आगे आने वाले जितने भी अपडेट्स हो कन्या उत्थान योजना की राशि को लेकर के वो आप सही तक टाइम टू टाइम पहुँचते रहे। और एक चीज़, जिन कॉलेज का नाम जो है पोर्टल के ऊपर एडेड नहीं है उन छात्र उन कॉलेज के छात्राओं को जो है इस योजना का लाभ नहीं मिल पाएगा। तो देखिए, दोबारा से पोर्टल अब आपका जो है फरवरी में खुलने वाला है। इसके लिए जो है ऑफिशियल नोटिस जो है कुछ ही दिन बाद जो है देखने को मिलेगा, जिसमें कि ये भी बताया जाए कि जिन छात्राओं का रिजल्ट जो है आ चुका है दिसंबर के महीने तक, उनका भी नाम जो है ऐड कर देना है पोर्टल के ऊपर। फरवरी के अब आखिरी हफ्ते तक जो है इस पोर्टल को खोला जा सकता है, इसके ऊपर अपडेट जो है दिया जा सकता है। जैसे जो अपडेट आएगा हम आपको बता देंगे। साथ ही आपको हम बता देना चाहते हैं, फरवरी के आखिरी हफ्ते तक अगर अपडेट नहीं आता है तो फिर आ, मार्च के बाद अप्रैल में पोर्टल निश्चित है कि खुलेगा ही खुलेगा। कारण ये है कि बीएसईबी यानी बिहार बोर्ड एग्जामिनेशन का जो है रिजल्ट आएगा और उन छात्राओं को पच्चीस हज़ार की राशि देने के लिए पोर्टल को खोला जाएगा और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वगैरह शुरू होगा। अभी जिनका पोर्टल के ऊपर नाम एडिट नहीं है उनको भी मैं बताना चाहता हूँ, जितनी भी आपकी यूनिवर्सिटीज़ है वो सभी अभी और ताक में बैठी है कि जैसे ही पोर्टल खुलेगा छात्राओं का नाम जो है ऐड कर दिया जाएगा पोर्टल के ऊपर। सारे डेटाज आपके तैयार कर लिए गए हैं। जिन छात्राओं ने डेटा जो है अपना कॉलेज में जमा किया था, एक्सेल शीट में कॉलेज ने जो यूनिवर्सिटी को भेज दिया है, बस आपका नाम ऐड करना है पोर्टल के ऊपर। पोर्टल ओपन नहीं हुआ है जिसकी वजह से आपका नाम ऐड नहीं हुआ है, नहीं तो आपका नाम ऐड हो जाता है। जिनका रेडी फॉर पेमेंट है और subject for availability of fund लिख रहा है, उनका पेमेंट भी जो है जल्दी किया जाएगा। बताया जा रहा है कि फरवरी के आखिरी हफ्ते तक कोई ना कोई अपडेट जो है आएगा और तीस हज़ार छात्राओं को तो पहले पेमेंट किया ही जाएगा। ये पहले भी न्यूज़ आपको देखने को मिला था। देखिए आप लोग बस थोड़ा सा और प्रतीक्षा करिए क्योंकि पोर्टल जो है अब जल्दी खुलेगा। आज इकतीस जनवरी है, छः फरवरी तक जो है फैसला होगा क्योंकि बजट जो है बिहार का पेश किया जाएगा, उस बजट में इसके ऊपर भी कोई ना कोई निर्णय ज़रूर से ज़रूर लिया जाएगा। अभी देखिए कुछ छात्राएं बोल रही थी कि हमारा कॉलेज लिस्टेड है कि नहीं है, कैसे चेक करें, तो आप जो है गूगल पे आइएगा, ClickToday सर्च करिएगा। ClickToday सर्च करेंगे जो पहला वेबसाइट आएगा उसके ऊपर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद जो आप नीचे स्क्रॉल करके आएगा, ये सर्च बार आपको दिख रहा है, यहाँ पे आकर के medhasoft आपको सर्च करना रहेगा। medhasoft जैसे ही सर्च करिएगा उसके बाद जो है आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। नीचे स्क्रॉल करके जैसे ही आइएगा तो आपको जो है उनतीस मार्च वाला पोस्ट दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करना रहेगा और यहाँ पे नीचे आकर के आपको जो स्क्रॉल करना रहेगा। रजिस्ट्रेशन फिलहाल क्लोज क्लोज है तो रजिस्ट्रेशन के लिंक पे जाने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। हमको यहाँ पे सिर्फ नेम चेक लिस्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पे जिनको अपना नाम वगैरह चेक करना है वो चेक कर सकते हैं। फिलहाल जिनका नाम दिसंबर तक ऐड नहीं हुआ था तो वो अगर दोबारा भी चेक करेंगे तो नाम ऐड नहीं दिखाई देगा क्योंकि उसके वजह से पोर्टल खुला ही नहीं है। आपको यूनिवर्सिटी के ऊपर क्लिक करना है और लिस्ट ऑफ कॉलेजेस पे जाना है। यहाँ पे लिस्ट ऑफ कॉलेज पे जैसे जाइएगा आपका जो भी यूनिवर्सिटी रहेगा उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे ऑल ही रहने दीजिएगा, सर्च कर लीजिएगा। जैसे ही सर्च करिएगा यहाँ पे आपके यूनिवर्सिटी के जो कॉलेज का लिस्ट आ जाएगा और कुछ इस प्रकार से आप आगे वाले पेज पे भी जा करके सारे कॉलेज का नाम देख सकते हैं। आपका जो भी यूनिवर्सिटी है बस उसको एक बार आप लोग जो है चेक कर लीजिए कि कौन से कौन से कॉलेजेस जो है लिस्टेड है या नहीं, ठीक है। जो कुछ इस प्रकार से आप लोग जो है अपना चेक कर सकती हैं कि आपका कॉलेज लिस्टेड है कि नहीं इस योजना के लाभ के लिए। कुछ इस प्रकार से सारे लिस्ट जो है दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये सारे लिस्ट आप चेक कर लीजिए और नाम जो है जल्दी ऐड किया जाएगा, बस थोड़ा दिन का और प्रतीक्षा करना है। जिनका जो है id password नहीं आया है वो सभी जो है अपना और यहाँ पे आकर के देख सकते हैं, get user ID password verification इसके ऊपर आकर के कर सकती हैं। चेक रजिस्ट्रेशन स्टेटस, आपको स्टेटस अगर चेक करना है, अगर आपने रजिस्टर कर लिया है तो स्टेटस चेक करिए, क्योंकि स्टेटस में जिनका डीबीटी नहीं है उनका रिजेक्ट हो रहा है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट के वजह से भी रिजेक्ट हो रहा है। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट पे आपके आधार पे जो एड्रेस दिया हुआ है वो एग्जैक्ट होना चाहिए। अगर कुछ भी चेंज होता है तो फिर आपका रिजेक्ट होना तय है और एक बार रिजेक्ट होगा तो आपको एक साल तक झूलना पड़ेगा, यानी लटकना पड़ेगा। कारण ये है कि दोबारा से जो है एजुकेशन डिपार्टमेंट आपका वेरिफिकेशन जल्द नहीं करती है, लेट लगाती है, तो उसमें परेशानी आपको देखने को मिल सकती है। इसलिए अपने डॉक्यूमेंट से आप लोग दुरुस्त रहिए और तैयार रहिए। जैसे ही इस योजना का आवेदन शुरू होगा आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा और सही सही अपना डॉक्यूमेंटेशन का जो है डिटेल्स भरिएगा, नहीं तो फिर दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है।
डीबीटी मैंने कई बार बोला है चेक करने के लिए, अगर अभी तक आपने नहीं चेक किया यूआईडी के वेबसाइट पर जा करके तो डीबीटी चेक कर लीजिए, नहीं तो फिर परेशानियों का सामना आप ही को करना पड़ेगा। मैं बार बार इस बात को जो है कह रहा हूँ, आपको डीबीटी अगर चेक करना है तो हमारे ही वेबसाइट पर वापस आ करके आप जो है इस सर्च वाले बार पे क्लिक करके यहाँ पे डीबीटी आप जो है लिखिएगा। जैसे ही डीबीटी लिखिएगा, यहाँ पे एक सेकेंड, ये गलत हो गया थोड़ा सा, यहाँ पे आपको डीबीटी लिखना है। डीबीटी जैसे ही लिखिएगा, सर्च करिएगा तो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का एक पोस्ट खुल करके आएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना रहेगा, फिर नीचे स्क्रॉल करके आना रहेगा। यहाँ पे जैसे ही आप स्क्रॉल करिएगा क्लिक here पे क्लिक करिएगा और क्लिक करने के बाद जो है आपको लॉगिन करना पड़ेगा आधार का। उसके बाद बैंक सीडिंग स्टेटस आप लोग जो चेक कर सकते हैं। लैपटॉप से करें, मैं ये आपको सजेस्ट करूँगा। फ़ोन से अगर कर रहे हो तो डेस्कटॉप साइट सेलेक्ट कर लीजिएगा, नहीं तो इनका वेबसाइट थोड़ा जो है फंसता है। यहाँ से भी लॉगिन करके आप एक बार चेक कर ले, या फिर डायरेक्ट जो है यहाँ पे आपको बैंक सीडिंग का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करके अपना आधार नंबर, कैप्चा कोड और जो ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल नंबर पे, आधार लिंक मोबाइल नंबर पे जाएगा, उस तरीके से आप लोग जो अपना डीबीटी स्टेटस चेक कर सकती हैं। ये चेक करके रखिए, आवेदन आपका कुछ दिन बाद स्टार्ट होने वाला है, इसलिए मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया। बजट आने का बस इंतजार है, आगे जो भी अपडेट होगा हम आपको हम time to time up to date करते रहेंगे। 2020 से 23 सेशन की भी जो छात्राएं उत्तीर्ण हुई हैं उनको भी इस योजना का लाभ मिलेगा। इसके बाद के लिए फैसला जो है नेक्स्ट बजट में पेश होने वाला है। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।